Welcome back दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज हम बनाते हैं Arduino project Proteus 8 software पे Arduino Calculator आज हम बनाते हैं। तो जल्दी से करते हैं Proteus 8 सॉफ्टवेयर को ओपन। तो हम न्यू प्रोजेक्ट यहाँ से क्रिएट करते हैं। अगर आप भी Proteus सॉफ्टवेयर पे अपने Arduino projects बनाना चाहते हो तो उसके लिए मैंने वीडियो बनाया है, उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो यहाँ प्रोजेक्ट का कुछ नेम देते हैं और इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, फिर से नेक्स्ट, नेक्स्ट, नेक्स्ट और फिनिश। तो सबसे पहले हम कंपोनेंट्स लेते हैं। कंपोनेंट्स में आर्डुइनो पहले लेते हैं हम। आर्डुइनो यूनो को मैं ले रहा हूँ और उसके बाद LCD लेते हैं सिक्सटीन इंटू टू। और हम Keypad लेते हैं फोर इंटू फोर Keypad लेते हैं हम। तो अब हम इनको पेस्ट यहाँ करते हैं कंपोनेंट्स को। Keypad की पिन ए को कनेक्ट करते हैं हम आर्डुइनो के डिजिटल पिन ज़ीरो से। पिन बी को कनेक्ट करते हैं आर्डुइनो के डिजिटल पिन वन से। पिन सी को कनेक्ट करते हैं आर्डुइनो के डिजिटल पिन टू से। पिन डी को कनेक्ट करते हैं आर्डुइनो के डिजिटल पिन थ्री से। पिन वन को कनेक्ट करते हैं आर्डुइनो के डिजिटल पिन फोर के साथ। Keypad की पिन टू को कनेक्ट करते हैं आर्डुइनो के डिजिटल पिन फाइव के साथ। Keypad के पिन थ्री को कनेक्ट करते हैं आर्डुइनो के डिजिटल पिन सिक्स के साथ। Keypad की पिन फोर को कनेक्ट करते हैं आर्डुइनो के डिजिटल पिन सेवन के साथ। राइट क्लिक करके हम लेते हैं ग्राउंड टर्मिनल यहाँ से। आर्डुइनो में जो हमें पावर पिन मिलती है तो Proteus सॉफ्टवेयर पे हमें वो पिन्स नहीं मिलती है, तो इसलिए एक्सटर्नली हमें फाइव वोल्ट की सप्लाई लेनी पड़ती है। तो राइट क्लिक करते हैं, प्लेस पे क्लिक करते हैं, जनरेटर पे क्लिक करते हैं और यहाँ से डीसी को सिलेक्ट करते हैं। तो डीसी पे डबल टैप करते हैं और यहाँ से इसकी वोल्टेज फाइव वोल्ट रखते हैं।
LCD display की पिन वन को कनेक्ट करते हैं ग्राउंड के साथ। LCD डिस्प्ले की पिन टू को कनेक्ट करते हैं जनरेटर के साथ, जो कि फाइव वोल्ट एनर्जी जनरेट करेगा। LCD डिस्प्ले की पिन थ्री को कनेक्ट करते हैं ग्राउंड के साथ। LCD डिस्प्ले की पिन फोर को कनेक्ट करते हैं आर्डिनो की डिजिटल पिन एट के साथ। LCD डिस्प्ले की पिन फाइव को कनेक्ट करते हैं ग्राउंड के साथ। अगर इस प्रोजेक्ट को आप हार्डवेयर से बनाते हो, मतलब कि आर्डिनो आपके पास रियल हार्डवेयर में है और ये सारे कंपोनेंट्स भी, तो आपको पिन थ्री को कनेक्ट करना होगा टेन के पोटेंशियोमीटर की सेंटर पिन के साथ, और जो पोटेंशियोमीटर की बाकी दो पिन रहेगी उनको एक फाइव वोल्ट सप्लाई के साथ और दूसरे को ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना होगा। पिन सिक्स को कनेक्ट करते हैं डिजिटल पिन नाइन के साथ। सेवन एट नाइन टेन को स्किप करते हैं, पिन इलेवन को कनेक्ट करते हैं डिजिटल पिन टेन के साथ। पिन ट्वेल्व को कनेक्ट करते हैं डिजिटल पिन इलेवन के साथ। पिन थर्टीन को कनेक्ट करते हैं डिजिटल पिन ट्वेल्व के साथ। LCD डिस्प्ले की पिन फोर्टीन को कनेक्ट करते हैं आर्डिनो के डिजिटल पिन थर्टीन के साथ। तो इसी के साथ हमारे सारे कनेक्शंस कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम चलते हैं आर्डिनो IDE में कोडिंग के लिए। कोडिंग मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप वहां से डाउनलोड करें और अपने आर्डिनो IDE में इसको ओपन करें। तो ओपन करने के बाद आप इसको कंपाइल करिए। तो जब तक ये कंपाइल होता है तब तक आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। तो जब हम Proteus सॉफ्टवेयर पे आर्डिनो का प्रोजेक्ट बनाते हैं तो उसमें हम कोड को अपलोड कैसे करें वो हम देखते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ जो हेक्स फाइल जनरेट होती है उसकी लिंक पेस्ट करते हैं आर्डिनो पे। तो जो ये सी ड्राइव में मौजूद है हमारी हेक्स फाइल, तो इसको हम कॉपी यहाँ से कर लेते हैं कंट्रोल सी करके। वापस चलते हैं अपने Proteus सॉफ्टवेयर पे, आर्डिनो पे डबल क्लिक करते हैं, प्रोग्राम फाइल में इस लोकेशन को पेस्ट करते हैं बी से, ओके पे क्लिक करते हैं और नीचे हमें रन का बटन मिलता है और रन करते हैं। तो गलती से मैंने यहाँ पिन फाइव को जो कनेक्ट किया है वो मैंने फाइव वोल्ट सप्लाई के साथ कनेक्ट किया है, तो इस वायर को मैं डिलीट यहाँ से करता हूँ, ये वाली रही सॉरी। और पिन नंबर फाइव को कनेक्ट करते हैं ग्राउंड के साथ हम, फिर से रन करते हैं प्रोजेक्ट को। तो हमारा जो प्रोजेक्ट है ये वर्क कर रहा है।
तो अगर मैं one two plus one two करूँ तो हमारा जो प्रोजेक्ट है ये वर्क कर रहा है। इसी तरह माइनस को चेक करते हैं अब। टू वन तो वन दिखा रहा है, माइनस भी वर्क कर रहा है। अब हम मल्टीप्लिकेशन को चेक करते हैं। तो सबसे पहले इसको क्लियर करते हैं। Two multiply two equal to, तो मल्टीप्लाई भी वर्क करता है। तो अब हम डिवीज़न को ट्राई करते हैं। सबसे पहले इसको क्लियर करते हैं। Ten divide two equal to five. तो हमारा प्रोजेक्ट सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। Thanks for watching the video.